जय हिंद साथियों, स्वागत है फिर से आपका नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं रेलवे के अप्रेंटिसशिप जो कैंडिडेट करते हैं उससे रिलेटेड, उनसे रिलेटेड ये वीडियो रहने वाला है, क्योंकि जो है एक इम्पॉर्टेंट नोटिस निकल के आई है जिसमें जो है ये लेटर आप देख सकते हैं। इस लेटर में क्या-क्या जानकारी दी हुई है वो आपके साथ जो है शेयर करेंगे। इसमें जो है GM Power क्या लागू हो सकता है, ग्रुप डी एएलपी टेक्नीशियन के लिए क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है। जैसे आपको पता है इस चैनल पे जो है आईटीआई से रिलेटेड, Railway Apprentice से रिलेटेड हम सारी जानकारी देते हैं। तो एक बार जो है चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि आने वाले टाइम में जितनी भी वैकेंसी आती हैं अप्रेंटिसशिप की हो या जो है गवर्नमेंट जॉब की, तो हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। अब जो है आपको ये लेटर दिखा देते हैं क्या-क्या इस लेटर में लिखा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं all India railway act apprenticeship association की तरफ से है आशीष मिश्रा जो है ना, इन्होंने ये बाईस दो दो हज़ार चौबीस यानी कि परसों का ये रहने वाला है लेटर। इसमें आप देख सकते हैं श्रीमान कमांडेंट शिव गोपाल मिश्रा जी को ये लेटर लिखा हो गया था। इसमें जो है आप नीचे देखेंगे, स्क्रॉल करेंगे तो रेलवे रेल अप्रेंटिस के उज्जवल भविष्य हेतु सुझाव पत्र, इसमें क्या-क्या जो है सुझाव दिए गए हैं, क्या आगे हो सकता है, क्या GM Power लागू हो सकता है, उसी से ये जो है रिलेटेड ये नोटिस है, लेटर है। ये रेल अप्रेंटिस की जो कैंडिडेट कर चुके हैं उनके उज्जवल भविष्य के लिए पत्र रहने वाला है। आगे बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी सी ए एस 1978 से 2024 को GM Power की विधि को अपनाकर वन टाइम सेटलमेंट सूची तैयार कर नियुक्ति कर देना चाहिए। ये जो है इसकी कृपा करें, यानी कि जो जो अप्रेंटिस कर चुके हैं उनको GM Power की तरफ जो है सेटल कर देना चाहिए, जो आयु सीमा के बाहर रखा जाए, टेक्निकल डेकोरेशन डेकोरेशन को मान्यता दी जाए और सर्टिफिकेट डेट के आधार पर माना जाए। तो ये चीज़ है, रेलवे आने वाली भर्तियों को जो है छूट मिलनी चाहिए, ये आयु सीमा में छूट मिलनी चाहिए जो अप्रेंटिस कर रखे हैं कैंडिडेट। आगे बात कर लेते हैं कि यहाँ लिखा हुआ है दूसरा क्या सुझाव है, रेल में सी सी ए एस को मौका देने हेतु रेलवे बोर्ड को पत्र ये इकहत्तर दो हज़ार सोलह दिनांक इक्कीस छः दो हज़ार सोलह में संशोधन करते हुए 20% कोटा से बढ़ाकर 50% कोटा की मांग करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रेलवे कुशल कारीगर प्राप्त हों। जैसे इसमें जो है 20% कोटा आपको मिलता है तो वो कहा जा रहा है कि 50% अब कोटा मिले, तो जो है इसमें जिससे ट्रेनिंग का खर्चा बच सकेगा और उसके बाद जो है एएलपी टेक्नीशियन भारतीयों में भी 20% कोटा मिलना चाहिए।
तो जो है एएलपी में आपको पता है एएलपी टेक्नीशियन में छूट नहीं मिलती है, ये केवल ग्रुप डी में छूट मिलती है बीस परसेंट का जो कोटा आपको मिलता है। तो बोला जा रहा है कि एएलपी और टेक्नीशियन में भी बीस परसेंट का कोटा मिलना चाहिए, ये चीज़ आपको ध्यान देना है। आगे बात कर लेते हैं तीसरा संशोधन आरआरसी रिक्वायरमेंट, ये को इसका जो है एक दो हज़ार उन्नीस में पास्ड वैसे यानी कि जो अप्रेंटिस कैंडिडेट है बिहार के लोहार जाति सहित वैसे जाति कैटेगरी में बदलाव प्रक्रिया के बीच हुई हो, उन्हें नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन के पारा 9.2 और 9.7 के अनुसार नियुक्ति देने की कृपा करें, क्योंकि ऐसा लोहार जाति से थे लेकिन उनको जो है कैटेगरी में बदलाव किया गया था तो उनको भी देना चाहिए। रेलवे की आने वाली ग्रुप डी एएलपी टेक्नीशियन भर्तियों में रेल अप्रेंटिस के लिए पासिंग क्वालिफाइंग मार्क के बाद न हो एवं अंतिम अंक के बच्चों की नियुक्ति दी जाए। मतलब जितने भी कैंडिडेट हो सकते हैं ये अप्रेंटिस वाले वो हों, उनको कट ऑफ से कोई रिलेटेड नहीं होना चाहिए, कोई नहीं हो, कुछ नहीं होना चाहिए, उनकी अलग ही कट ऑफ होनी चाहिए। आगे लिखा हुआ है रेल अप्रेंटिस का कोटा रेल अप्रेंटिस से ही पूरी हो, सीट बच जाने पर बैकलॉग की प्रक्रिया को अपनाते हुए अगली भर्ती प्रक्रिया में इनको जोड़ा जाए और वेटिंग लिस्ट जारी हो जाए। रेलवे की आगामी सभी वैकेंसी को जो है सी वन के कैंडिडेट के लिए पोस्ट रिजर्व हो तथा डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए जी और एसएससी की वैकेंसी में 20 परसेंट का कोटा भी मिलना चाहिए। ये कोटा की बात आपको पता है कि बताई गई है, तो आपको ये जानकारी सही लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने साथियों के साथ भी शेयर करिएगा कि GM Power लागू होना चाहिए या नहीं। नीचे कमेंट करके आप बता सकते हैं GM Power लागू हो या नहीं, क्योंकि जो है आपको पता है 2018-19 से वैकेंसी नहीं आई हुई है, लगभग पाँच छः साल होने वाले हैं तब से वैकेंसी नहीं आई हुई है और जो है हर साल अप्रेंटिस की वैकेंसी निकलती रहती हैं। तो बहुत सारे कैंडिडेट जो है अप्रेंटिस कर चुके हैं, तो वो भी अभी पेंडिंग पड़े हुए हैं, वो अभी स्किल्ड तो हैं लेकिन उनको जॉब नहीं मिल रही है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।